इसी तरीके से आप पुराना sandeep maheshwari हमें वापस चाहिए। दो हज़ार बीस के बाद क्या हो गया? क्या हो गया सर? कोई आपको थोड़ा कुछ बोल देता है इतना बुरा लग जाता है। Everything will die right in front of you, every desire will die right in front of you. जो इनके साथ हुआ, जो दो हज़ार बीस के बाद डिप्रेशन में चले गए क्योंकि उन्होंने साथ। आचार्य प्रशांत कहते हैं नहीं है, संदीप कहते हैं है, तुम्हारा सत्य कैसे बनेगा?
क्वेश्चन करने के लिए कोई गुंजाइश ही ना हो।
यहां पे मैं थोड़ा सा इनके विरोध में हूं।
How would I know कि मैं वही साउंड हूँ, वही साउंड का ही पार्ट हूँ? आपके वीडियोस में हमने काफ़ी सारे एग्जाम्पल सुने जहाँ।
ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो सब में आती है कि सब लोग मैक्सिमम क्वेश्चन करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा हम ही वो साउंड हैं, and that is what it's it's been asked over here. By the way, जो लोग नए हैं चैनल में बताना चाहता हूँ, फिर from last eight years I have been into Anahad Sadhana, which is sound of silence mentioned over here, and last three years I have been doing podcast, and around four hundred to fifty four hundred fifty to five hundred people have changed their life uh, with this sound and the knowledge uh, which I'm providing in the podcast. Um, whatever knowledge I have, whatever observation skills I have, I have been helping them, and it's been uh, amazing journey from last three years, and I have recorded results of these people. And uh, ये एक बहुत ही common question है जो पूछा जाता है।
स्पिरिचुअल पाथ पे बहुत लोग चल रहे हैं, वो किसी ना किसी ट्रैप में जाकर के फंसते हैं, या तो एक्सपीरियंसेस के ट्रैप में फंसते हैं कि अब मुझे ये एक्सपीरियंस हो जाए, वो एक्सपीरियंस हो जाए, या किसी गुरु के ट्रैप में जाकर के फंसते हैं, गुरु से जाकर के अटैच हो जाते हैं, या फिर और कुछ नहीं मिला तो बातों से अटैच हो जाते हैं, या किसी बुक से अटैच हो जाते हैं।
राइट राइट और ये चीज़ मैं हमेशा बोलता आ रहा हूँ कि आपको बुरा ये नहीं लगता कि मैंने उनको काउंटर दिया। जैसे अभी लोग यहाँ पे कई लोगों को बुरा लगेगा कि मैं संदीप के ऊपर रिएक्शन वीडियो बना रहा हूँ, right, because you are attached to him. आपको बुरा ये लगा कि आप इमोशनली उनसे अटैच थे, आप चाहते ही हो कि मैं कुछ बोलूँ ही ना, which is again a contradict in research process, because two hundred years ago somebody has told something, and if we don't challenge it as a scientific community, internal scientific community, how can we grow? अगर कोई साइंटिस्ट है, उसको स्ट्रिंग थ्योरी अभी आई है मान लो उन्नीस सौ अस्सी में, अब उसको अपडेट ही नहीं करेंगे, उसको अलाउ ही नहीं किया जाएगा, नहीं नहीं हमने जो बोल दिया हमारा तो सत्य कथन है, अगर हम वो नहीं करेंगे तो हम इसको अपडेट कैसे करेंगे? दस हज़ार साल पहले किसी ने कुछ बोल दिया, अगर कुछ मैं नया ऑब्जर्व कर रहा हूँ तो मैं उसको नहीं बोलूंगा तो वो रिसर्च में जाएगा क्या, राइट? तो यहाँ पे जो बात हो रही है, कोई कुछ बोलता है बुरा लग जाता है उसका, because you are, आप अटैच्ड हो गुरु से इमोशनली, not knowledge का तो काउंटर आपको दिख रहा है, बट आपको बिहेवियर इश्यूज जो होते हैं ना आपके अंदर, वो that is because of your attached.
कहीं ना कहीं हम एक सपोर्ट ढूंढते रहते हैं, but it is not you. You need to understand that. You need to question again and again and come back to this question, who am I?
Sound of silence तो है ही, उसके बारे में क्या बात करनी है और किसको क्या बोलना है। समझना तो बस इतना सा है कि मैं क्या हूं। ये असली क्वेश्चन है जो हमें पूछना है और इस क्वेश्चन के साथ ठहरना है। अब सवाल है कब तक? जब तक आगे पूछने के लिए, आगे क्वेश्चन करने के लिए कोई गुंजाइश ही ना हो।
यहाँ पे मैं थोड़ा सा इनके विरोध में हूँ, क्योंकि चक्कर क्या है कि question is not going to give you the belief. What gives you the belief is observation. And this is what have been uh, the entire teachings of uh, Krishnamurti. If I question again and again, again and again, तो मैं एक कंक्लूजन पे उतरूंगा। वो कंक्लूजन हो सकता है मुझे दिखे या ना दिखे, क्योंकि ग्रॉस रियलिटी तो दिख जाती है, प्लैनेट्स को ऑब्जर्व करना है दिख गया। ये कैसे दिखेगा कि मैं ही वो आत्मा हूँ, मैं ही ब्रह्म हूँ, मैं ही सोल हूँ, मैं ही SOUND OF SILENCE हूँ? ब्रह्म कैसे दिखेगा आपको? कैसे ब्रह्म? कोई ब्रह्म की तो कोई छवि ही नहीं है, कोई आकृति ही नहीं है, तो ब्रह्म कैसे दिखेगा? तो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि सटल को कैसे देखें। ग्रॉस को तो हम देख सकते हैं, मान लीजिए हमें किसी मॉलिक्यूल को देखना है, हम देख लेंगे, हम न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन कैसे बिहेव कर रहे हैं वो देख लेंगे, पर उसके नीचे हम कैसे देखेंगे? हम ये कैसे देखेंगे कि हम ही ब्रह्म है? इससे बड़ा मिस्टिसिज्म तो कोई है ही नहीं। अगर आप ये कहते हो कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं बुद्धि नहीं हूँ, मैं मन नहीं हूँ, मैं इमोशंस नहीं हूँ, मैं अपनी स्मृतियाँ नहीं हूँ और मैं आत्मा हूँ, तो इससे बड़ा मिस्टिसिज्म तो कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम ये कैसे देखेंगे कि हम आत्मा हैं? और यहीं पे पतंजलि की जो थ्योरीज हैं, तीन प्रमाणों की बात करी पतंजलि ने, वो थी आगम प्रमाण, अनुमान प्रमाण, प्रत्यक्ष प्रमाण। अब अगर कोई चीज़ नहीं दिख रही है, जैसे ब्लैक होल के अंदर क्या है वो नहीं दिखता है, तो पतंजलि ये कहते हैं कि साइंटिफिक कम्युनिटी अनुमान लगा के पता लगा, राइट। रीइंकार्नेशन होता है नहीं होता ये कैसे पता चलेगा? अनुमान लगा के। आगम प्रमाण क्या है? थ्योरेटिकल नॉलेज जो भी आ रखी है आज तक जितनी भी। प्रत्यक्ष प्रमाण क्या है? जो आंखों देखा, जो दिख गया सामने। प्रत्यक्ष प्रमाण के आगे किसी की कोई बात नहीं है। अगर आपको ये दिख गया कि यहां पे सामने कोई खड़ा हुआ है और मुझे नहीं दिख रहा है, तो हो सकता है या तो वो आपका हेलुसिनेशन है और हो सकता है वो रियलिटी हो, दोनों अलग चीज़, दोनों को इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर दस लोग को दिख गया तब तो प्रत्यक्ष प्रमाण हो जाएगा। प्रत्यक्ष प्रमाण के आगे किसी की बात नहीं निकलती। तो यहाँ पे जो बात आती है कि हम आत्मा को कैसे देखें, ये आत्मा को पहली चीज़ तो देखा नहीं जा सकता, लेकिन सटल इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अनुमान प्रमाण का उपयोग करना पड़ेगा। अगर आप ग्रॉस को देखेंगे तो सटल की प्रक्रिया प्रकृति आपको पता चल जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको सटल के बारे में जो भी लिखा हुआ है आज तक, जो भी आज तक जो भी सटल यानी जो सूक्ष्म जीवन है उसके बारे में जो कुछ भी लिखा हुआ है उसका उसको पढ़ना पड़ेगा, और उसको पढ़ने को बोलते हैं आगम प्रमाण, और उसके बेस पे ही आप गेस कर पाओगे। और यहाँ पे आती है Telescope theory, जो मैंने इन्वेस्टिगेट करी थी बहुत पहले, आपको बताया भी था कि अगर आपको टेलीस्कोप बनाना है जेम्स वेब से भी अच्छा, तो आपको पहले चार सौ साल की टेलीस्कोप की रिसर्च पढ़नी पड़ेगी। लेकिन लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है ना, वो गैलीलियो के लेवल का साठ सत्तर साल में टेलीस्कोप बना के बड़ा खुश हो जाते हैं, हमने टेलीस्कोप बना दिया। अरे वो तो आ ही गया है, लेकिन कई लोग खुश हैं, अरे हमें पता चल गया दो विचारों के बीच में स्पेस है, हमें पता चल गया ब्रह्म क्या है, हमें पता चल गया ये क्या, हमें पता, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो आपको प्रत्यक्ष प्रमाण करना पड़ेगा। जो अगर आप मेरे पॉडकास्ट फॉलो करेंगे तो उसमें बताऊंगा मैं, यहाँ पे अगर बताऊंगा बहुत डिटेलिंग में हो जाएगी, पर आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। बेसिक मूल चीज़ जो है वो आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। ऑब्जर्व करने के लिए ग्रॉस रियलिटी आसानी से हो सकती है, लेकिन जो Subtle reality है उसको कैसे ऑब्जर्व करोगे? उसको ऑब्जर्व करने के लिए डॉट्स को कनेक्ट करना पड़ता है। मतलब अगर आप चार सौ साल की टेलीस्कोप की थ्योरी को पढ़ते हैं तब जाके आप गेस कर पाएंगे कि अभी जेम्स वेब के आगे क्या बना सकते हैं, ये प्रॉब्लम आ रही तो ये बना सकते। अगर आप पूरी की पूरी चार सौ रिसर्च नहीं पढ़ेंगे और नया नया कुछ करने की कोशिश करेंगे तो आप गैलीलियो के लेवल के बना देंगे। आप सत्तर अस्सी साल में गैलीलियो के लेवल का तो बना देंगे, फिर आप खुश हो जाएंगे। तो आपके साथ यही प्रॉब्लम ये है कि आप पहले पढ़ते नहीं हो आज तक जो भी नॉलेज आ रखी है ब्रह्म के बारे में। तो जब मैंने ये किया और मैंने देखना चालू किया तो ऐसी ऐसी चीज़ें दिखी जो कि सामने लोगों की थी लेकिन आपके नहीं दिखती हैं। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल हम सब बीमार पड़ते हैं, तो अगर हम लोग अलग अलग हैं तो हमें एक ही मेडिसिन क्यों दी जाती है, which is Combiflam या पैरासीटामोल। हमारा एक ही खाना क्यों है सबका? क्या आप चमगादड़ खाओगे तो आपका डाइजेस्ट नहीं होगा क्या, पका के खाओगे तो? या वो दाल चावल खाएंगे चाइनीज़ तो डाइजेस्ट नहीं होगा? सबका खाना एक है, सबका दवाई एक है, सर्जरी सबकी एक ही स्टाइल से हो, तो आप अलग कहाँ से हो? तो अगर आप जितना जूम आउट करोगे उतना ही ज़्यादा आपको अलग दिखेगा। जैसे आप एक सर्जन है, वो अगर जूम आउट करेगा तो चेहरा दिखेगा ये इंसान का, उसका फिंगरप्रिंट्स दिखेगा, लेकिन जैसे ही वो शरीर को काटेगा, अंदर जाएगा, तो लंग फेफड़े सब एक ही है। ब्लड को ऑब्जर्व करेगा तो वो कहेगा अरे ये तो आरबीसीज हैं, तो आपके और आरबीसी, मेरे आरबीसी अलग है लेकिन ग्रुप में है। लेकिन उसको भी फर्दर जूम इन करोगे तो आरबीसी का जो कंस्टिट्यूएंट है, यानी जिससे कंपोजिशन जिससे बना हुआ है, वो तो सेम ही है। तो आप जैसे ही ग्रॉस ऑब्जर्व करोगे आपको एक अलगपन दिखेगा, एक भिन्नता दिखेगी, उसको बोलते हैं भिन्नता का जगत, जिसको हम बोलते हैं। और अगर आप सटल ऑब्जर्व करोगे तो आपको एक अग्रता दिखेगी।
And you are intelligent enough to question the answer again and again till the point, यानी कि आपने क्वेश्चन पूछा who am I, एक आंसर आया, उस पर फिर से क्वेश्चन मार्क लगाया, फिर एक लेयर हटी, फिर आप आगे बढ़े, फिर एक आंसर आया, फिर आपको लगा ओ I have realised, अब मुझे समझ आ गया है, लेकिन फिर डाउट उठ गया।
ठीक है, ठीक है।
डाउट उठा इसका मतलब अभी अंडरस्टैंडिंग क्लियर नहीं है। जब
देखिए वही ये बता रहे हैं, जैसे क्वेश्चन पूछते जाओगे पूछते जाओगे तो अगर लेट से हम क्वेश्चन पूछते हैं हम शरीर हैं, ठीक है, तो हमने देखा अच्छा हमारे डी एन ए मिल रहे हैं, लेकिन डी एन ए का कंपोजिशन तो सबकी सेम है, तो ठीक है चलो हम हम सब एक हैं। फिर आप कहोगे हम ब्रेन है, तो ब्रेन में भी आप टिश्यू को देखोगे तो टिश्यू भी सब एक है, दोनों का सब कंपोजिशन है। फिर आप और अंदर जाओगे थॉट्स अलग हैं, पर्सनैलिटीज़ अलग है, चरित्र अलग है सबका सबका। ऐसे आप जूम इन करते जाओगे तो आप देखते जाओगे कि एक पॉइंट आएगा जहाँ पे आप देख ही नहीं पाओगे कि क्या देखना है।
क्योंकि जैसे जैसे आप जूम इन करते जाओगे अंदर फनल में, तो एक पॉइंट आएगा जहां पे आपकी आप मैक्सिमम क्या देख सकते हो, अपने विचार देख सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा को महसूस कर सकते हो, उसके पीछे कैसे दिखोगे? तो आपका क्वेश्चन यहाँ पे ये उठेगा आपको कि आगम प्रमाण और प्रत्यक्ष प्रमाण और अनुमान प्रमाण, ये तीन हमारा कैसे यहाँ पे उपलब्ध हो सकता है। तो उसको यूज करके फिर आप सूक्ष्म को ऑब्जर्व कर सकते हो। सूक्ष्म को ऑब्जर्व करना पॉसिबल नहीं है, ग्रॉस को ऑब्जर्व करके उसके पैटर्न्स को देख के सूक्ष्म के, के बारे में पता लगाया जा सकता है। जब आप ब्रेन में अंदर झांकने लगते हो तो आपको बुद्धि की आवाज़ अलग लगने लगती है, कहाँ कौन सी आवाज़ बुद्धि से आ रही, कौन से मन की आ रही, स्मृति ये है, मेरे भाव ये हैं, इमोशंस ये हैं, सब अलग अलग आपको दिखने लगेगा, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर, ऐसे दिखने लगेगा जब ब्रेन में ऑब्जर्व करोगे। फिर जो बचेगा, जो बिलीफ सिस्टम है, जो सब कुछ है, डिस्टोर्शन है, वो सब खत्म, जो बचेगा वो ऑब्जर्वर होगा। लेकिन अभी हम जो भी ऑब्जर्व करते हैं वो एक बिलीफ पैटर्न से ऑब्जर्व करते हैं, एक डिस्टोर्शन से ऑब्जर्व करते हैं। तो अगर if you want to observe without any observer, you have to segregate all these things inside the brain. For that you have to observe internally. Mind observation जरूरी है, और माइंड को ऑब्जर्व करने के लिए ध्यान का टिकना माइंड पे जरूरी है, क्योंकि अगर ध्यान ही नहीं टिकेगा तो देखोगे कैसे। अभी मैं इसको देख पा रहा हूं, मान लो ये मेरा फोन है, ठीक है, मैं इसको देख पा रहा हूं, लेकिन अब इसको तो मैं ऑब्जर्व कर लूंगा, लेकिन जैसे ही ब्रेन में झांकूंगा मेरे ध्यान नहीं टिकेगा, सटल पे ध्यान नहीं टिकता है। सटल पे ध्यान टिकने के लिए कुछ चाहिए, मन का शांत होना चाहिए और एक टूल चाहिए, उस टूल को हम साधना कहते हैं। इसी वजह से मैं कहता हूँ साधना करो, साधना करो, साधना करो। देखो, क्वेश्चनिंग और ऑब्जर्वेशन में अंतर समझ लो। एक शेर है, वो मांस खा रहा है, आपने कहा शेर है मांस खा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक शेर है वो घास खा रहा है, आपके अंदर प्रश्न उठेगा शेर घास क्यों खा रहा है? लेकिन अगर आप कभी देखते ही नहीं कि शेर घास खा रहा है तो प्रश्न कैसे उठता है? क्वेश्चनिंग ज़्यादा बड़ी है, ऑब्जर्वेशन ज़्यादा बड़ी है। और अगर मैं आपसे कहता हूँ भाई देखो शेर घास खा रहा है, आपको क्या बात कर रहे हैं बट, अरे भाई देखो शेर घास खा रहा है, अरे क्या बात करो भाई, शेर घास थोड़ी खाता है, अरे भाई देखो शेर घास खा रहा है। मैं कहूँगा एक काम कर, चल तू मेरे साथ जंगल में चल के देख। उसको ले गया, उसने देखा, हाँ भाई शेर घास खा रहा। अब इससे बड़ा प्रमाण क्या होगा आप बताओ। अब यहाँ पे आस्था, फेथ, बिलीव, यकीन कहाँ गया? आया समझ में? ऑब्जर्वेशन से बड़ा प्रत्यक्ष प्रमाण कोई नहीं है। इसीलिए पूरे की पूरी उपनिषद में साधना को ध्यान बोला गया है। ध्यान से ध्यान को पाना है, मतलब साधना से साधना को पाना है। ध्यान का अंतिम लक्ष्य क्या है? आपका सुकून नहीं, ध्यान का अंतिम लक्ष्य है ध्यान को बारीक करना, जिससे आप इंटरनली ऑब्जर्व कर सकें। और ये लेयर्स होती हैं, ऐसे ऐसे आप ऑब्जर्व करते जाओगे। तो संदीप जी यहाँ पे एक तरीके से सही कह रहे हैं, लेकिन इन्होंने क्वेश्चनिंग के एंगल से बोला है। अगर आपको और समझना है तो इसमें ऑब्जर्वेशन का एंगल भी डालना बहुत ज़रूरी है।
तो क्वेश्चन करना है तो खुद को करो, तब तक करो जब तक आगे ये जो क्वेश्चनर है वो ही डिसॉल्व नहीं हो जाता है। और आप देखोगे तो इस क्वेश्चनर is an illusion. अब क्या करोगे? अब जब क्वेश्चनर ही नहीं रहा तो क्वेश्चन पूछेगा कौन? डाउटर ही नहीं है तो डाउट कहां है?
अब देखिए यहाँ पे जो बात कर रहे हैं, स्पेशली ये बात ये तब होता है जब आप इंटरनली ऑब्जर्व करना चालू करते हो। इन्होंने बोला जैसे ब्रेक डाउन नहीं कर सकते, पर ब्रेक डाउन होता है। मैं आपको बताता हूँ, जब आप इंटरनली ऑब्जर्व करते हो तो ब्रेन में दो तरीके के थॉट्स हैं, विजुअल थॉट्स, ऑडिटरी थॉट। तीन और होते हैं, मैं उसकी बात नहीं करता हूँ। स्पेशली जो सबसे ज़्यादा होता है विजुअल थॉट्स और ऑडिटरी थॉट्स। विजुअल थॉट्स जो होते हैं basically that we see and that's what we are playing the video inside, and auditory thought जो हम सुनते हैं that's what the video audio is playing inside. But जब आप बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करने लगते हो ब्रेन में, तभी तभी कृष्णमूर्ति बोलते हैं just to observe, sit and observe, sit and observe. कुछ उसका उद्देश्य नहीं होना चाहिए, जस्ट ऑब्जर्व it. तो क्या होता है, जो चल रहा है वो दिखने लगता है। जैसे आप देख रहे हो दो आवाज़ें आ रही हैं, चल पिज़्ज़ा खा लेते हैं, पिज़्ज़ा का स्टोर दिखा, दो आवाज़ें आ रही हैं, चल पिज़्ज़ा खा लेते हैं। एक आवाज़ आती है पिज़्ज़ा नहीं खाते हैं। इस आवाज़ को बैक करने के लिए एक और थॉट आता है, अरे थोड़ा सा खा ले क्या हो जाएगा, इस तरह थोड़े होने वाला है। इस आवाज़ को भी बैक करने के लिए एक आवाज़ आती है कि अरे उस दिन तूने शपथ लिया था कि तुझे वेट कम करना, अगर तूने खाया तो ये ये हो जाएगा, पेट निकल आएगा। दो थॉट उठे, उसका एक और ब्रांच खुली काउंटर करने के लिए उसको, और ये दोनों आवाज़ें आ रही हैं, एक मन से एक बुद्धि से। अगर आप ये देखना चालू कर दो सिर्फ कि जब कोई आवाज़ आती है अंदर से, कोई थॉट चलता है, तो बुद्धि का थॉट है या मन का थॉट है, तो यहाँ से चालू होता है। इससे ब्रेकडाउन हो जाता है। फिर आपको दिखेगा कि अच्छा ये थॉट जो आ रहा है स्मृति से आ रहा है, ये स्मृति पड़ी हुई यानी मेमोरी पड़ी हुई है, स्कूल के थॉट्स आ रहे हैं, अच्छा ये एक मेमोरी पड़ी हुई, एक मेमोरी है, एक मन का थॉट है, एक बुद्धि का थॉट है। तो एक मन होगी, एक बुद्धि होगी, एक स्मृति होगी, एक भाव होगा। ये पांच चीज़ें आपको दिख गई, ठीक है, साफ साफ। फिर आपको और सटल ऑब्जर्व करोगे तो ऊर्जा दिखेगी आपको, यानी एनर्जी भी एक होगी आपके माइंड में एक्ट करती है, वो भी दिखेगी आपको। जो भाव है यानी मूड, इसको भाव में आता है, ये ये दिखेगा। तो चार पांच खंड आपको दिखे, आपने ब्रेक डाउन कर दिया। अब जो बचा वो कॉन्शियसनेस है। तो ये सब कंटेंट ऑफ कॉन्शियसनेस है जो कृष्णमूर्ति कहते हैं। ये पांच जो चीजें हैं ये कंटेंट ऑफ कॉन्शियसनेस है। लेकिन जो बचा उसको कुछ ना वहां पे थिंकर है ना थॉट है। थिंकर पैदा होता है जब आप सुबह उठते हो, और थॉट भी पैदा होता है जब आप सुबह उठते हो। तो जब आप सोते हो तब क्या रहता है? तो ना थिंकर रहता ना थॉट रहता है। तो जो सोने के बाद जो स्टेट होती है, अगर ड्रीम नहीं आ रहा है तो, तो डीप स्लीप स्टेट होती है, उसमें क्या होता है? वही होता है जो मृत्यु के बाद होगा। जो मृत्यु के बाद बचेगा वही वहां बचेगा। तो क्या वो सोचता है? क्या आत्मा सोचती है? आत्मा कुछ नहीं सोचती। आत्मा सोच पा रही है because of the brain and the body and the energies. ये आपको देखना है, मेरी बातें नहीं सुननी है। That's what we are talking about. बातें सुन के कुछ नहीं होगा।
Observation करना है। और ऑब्जर्वेशन करने के लिए लोगों के पास, जब मैंने ऑब्जर्वेशन लोगों को कराना चालू किया तो लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है ऑब्जर्वेशन की, अरे यार सर ध्यान नहीं टिकता, सिंपल चीज़ है। तो अब क्वेश्चन ये होता है ध्यान कैसे टिकाएं, तब जाके उपनिषद से ही आपको आंसर मिलेगा, उत्तर मिलेगा, वो है साधना। और साधना का जो बाई प्रोडक्ट है वो ध्यान है, इस वजह से उसका नाम ध्यान रखा गया है। ध्यान करना है ध्यान पाने के लिए। जितना ज़्यादा आपका साधना से ध्यान शांत होता जाएगा उतना ज़्यादा माइंड शार्प होता जाएगा। और उस शार्पनेस का यूज़ करना इंटरनली ऑब्जर्व करने के लिए।
समझ करके करते हैं, किसी से मिल करके करते हैं, अलग अलग तरह के लोगों को ढूंढते हैं, जा करके उनसे पूछते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने जा करके किसी से पूछा और उसने बोला अरे ये कुछ नहीं होता है, ये तो बकवास है, अरे कुछ
इस पे बात करने से पहले यही मैंने समझना ना, जैसे आप वैलिडेट कर रहे हो तो validation Upanishad is not the validation. If you don't observe whatever is written inside the Upanishad, how can you ask, uh, claim that as a validation? If I tell you something, is that a validation for you? Is that, does that become truth? क्या वो आपका सत्य बन जाएगा अगर मैंने बोल दिया ये वहाँ है, ये वहाँ, वो वो ऐसा होता है? मैंने अभी आपको शेर का एग्जाम्पल दिया ना, आप नहीं मान रहे थे शेर घास खाता है, लेकिन जब मैं आपको दिखा दिया तो पतंजलि ये कहते हैं, अगर आप पतंजलि योग सूत्र पढ़ेंगे, which is all about the nature of the mind, चित्त की वृत्तियां। Patanjali is not about Yoga Sutra, it's not about आसन। आसन चार पांच लाइन में बोल के खत्म कर दिया है। प्रत्यक्ष प्रमाण के आगे कुछ ना कोई बोले। प्रत्यक्ष आंखों देखा, और जब हमें आंखों देखा बात करो, ये वाली आंखें नहीं, इंटरनल आईज भी इंक्लूड हो जाएगी। अगर हम ग्रॉस देख रहे हैं तो वहां पे आंखों देखा, इंटरनल बात कर रहे हो तो इंटरनल का आंखों देखा। तो अगर मन के बारे में भगवत गीता में बात हो रही है कि मन में दो विचारों के बीच में शून्य है और आप इसको मान के बैठे हुए हो, तो ये वैलिडेशन नहीं है। आपको देखना पड़ेगा कि दो विचारों में बीच में मिली सेकेंड्स का गैप होता है क्या, क्या एक सेकंड का होता है, क्या दस सेकंड का होता है। वो जब आप ऑब्जर्व करोगे आपको दिख जाएगा। तो आंतरिक दुनिया को देखना चालू कर दो तो आधे ज़्यादा जिंदगी तुम्हारी, ये पूरी की पूरी spirtuality दुखों को खत्म करने के लिए है। अगर आप क्यूरियोसिटी के लिए देख रहे हो क्या होता है क्या होता है, आप सबसे बड़े फेलियर हो, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। और अगर आप ये कहते हो कि spirtuality से कोई सुख प्राप्त नहीं होता है, तो भी आप एक बहुत बड़े फेलियर हो, आप अपना टाइम पास कर रहे हो। ये पूरा एजेंडा क्या है इस पूरे पूरे वीडियो का? दुखों की समाप्ति।
कुछ नहीं है, ये आपके अंदर ना ब्लड सर्कुलेशन चल रही है उसकी आवाज है।
यहां प्रशांत की बात हो रही
अच्छा, आप इतने तेज हो कि अपनी ब्लड सर्कुलेशन की आवाज को सुन सकते हो। बाहर एक नदी बह रही है, उसकी आवाज तो आती नहीं है आपको। चौबीस घंटे अपने थॉट्स में उलझे रहते हो। आपकी कॉन्शियसनेस इस लेवल की हो गई है कि अंदर जो आपकी वेन्स में ब्लड दौड़ रहा है उसकी आवाज आपको आ रही है। वाह, कमाल हो गया। किसी डॉक्टर के पास भी जाओगे वो कहेंगे कि आपको बीमारी हो गई, टिनाइटस, अब क्या करोगे? तो अलग अलग लोग अलग अलग स्टैंड पॉइंट से अलग अलग बातें करेंगे, तो आप क्या होगा और कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसको छोड़ो, ये तो है ही।
नहीं, प्रत्यक्ष प्रमाण करो।
Acharya Prashant कहते हैं नहीं है, संदीप कहते हैं है। तुम्हारा सत्य कैसे बनेगा? उसको देखो बैठ के, उसको बैठ के देखो। आ रही है आवाज़? हाँ आ रही है, ठीक है। क्या उस आवाज़ से कुछ शांति मिल रही है? नहीं मिल रही। क्यों नहीं मिल रही है? मैंने, अब मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं मिल रही है। मैंने एक्सपेरिमेंट किया, बहुत सारे लोगों को बैठाया, SOUND OF SILENCE को मेडिटेशन करवाया। संदीप जी अगर आप सुन रहे हैं तो ये भी आप सुने। कई लोगों ने कहा कि नहीं हमें कोई एक महीने मैंने करवाया तो टेम्प्रेरी शांति तो उनको मिल जाती है उस वक्त, ये ये सिद्ध है क्योंकि मैंने करवाया। क्योंकि आप यहाँ पे कमेंट करते हो हम तो छः महीने बैठ के सुन रहे थे हमें कुछ नहीं हुआ, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने सामने करा रखा है लोगों को, तो भाई आप नहीं सुन रहे थे, आप सिर्फ बैक कर रहे हो अपने गुरु को, because you are attached to the guru. पर मैंने एक्चुअली कर रखा है एक्सपेरिमेंट, कई लोगों के साथ बैठ के मैंने करवाया। तो कुछ लोगों को तो जो सुख मिलता है टेम्प्रेरी, जो शांति मिलती है टेम्प्रेरी, वो टेम्प्रेरी शांति मिलती है और सब में कॉमन होती है, टेम्प्रेरी शांति मिलती है। लेकिन कुछ लोग का स्ट्रेस वापस क्रिएट हो जाता है दो घंटे बाद, कुछ लोगों का दो दिन तक, बीस दिन तक स्ट्रेस क्रिएट नहीं होता अगर कंटिन्यूसली कर रहे हैं तो। चक्कर क्या है? चक्कर ये है, दो प्रकार से दुख आते हैं जीवन में। एक होता है किसी डिज़ायर का, किसी मनोकामना का, किसी कामना का, किसी इच्छा का पूरा ना होना, ये पहला होता है। दूसरा होता है केमिकल कुछ रिलीज नहीं हो रहे ब्रेन में। ये दो तरीके के सुख होते हैं, बड़े खंड होते हैं सुख के। ये दो खंड आपको समझने पड़ेंगे। एक होता है कि भाई इंटेलेक्चुअल सफरिंग से जो डिज़ायर आ रहा है, जो इंटेलेक्चुअल सफरिंग यानी जो डिज़ायर बेस्ड सफरिंग है। एक होती है केमिकल बेस्ड सफरिंग। ये दो सफरिंग्स होती हैं। तो जिन लोगों का एक्चुअली कोई डिज़ायर नहीं था, जिनका डिज़ायर डिजॉल्व हो रखे थे, वो तो शांत हो गए, उनका बढ़िया अपना केमिकल रिलीज हो गया, बैठ गया आराम से। लेकिन क्या हुआ, जिनका नहीं हो रखा तो कॉर्टिसोल बन रहा था, मुझे आकांक्षा चाहिए, मुझे यू पी एस सी क्रैक करना है, मुझे सिंगर बनना है, अरे हाँ, हाँ, हाँ। सांस फूल गई, कर्जा चढ़ा हुआ है। अब कर्जा चढ़ा हुआ तो मेडिटेशन करोगे, कर्जे का ध्यान दोगे? कर्जे पे ध्यान दोगे ना। बाहर कोई प्रॉब्लम है, कोई जेल में आपका साथी कोई बंद है तो आपको प्रॉब्लम होगी, ब्रेकअप हो रखा है तो आप ये मेडिटेशन करवा दो, बाहर निकाल दो, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो इंटेलेक्चुअल सफरिंग यानी डिजायर बेस्ड सफरिंग जो है, that has to be understood, this is the concept. And इस वजह से SOUND OF SILENCE आपके ऊपर काम नहीं करती, because intellectual suffering का क्या निवारण है? कोई कुछ चाहता है, किसी को चाहता है, कोई चीज चाहता है, कोई पद प्रतिष्ठा सम्मान समृद्धि चाहता है, क्या इसका है? इससे जो कॉर्टिसोल रिलीज हो रहा है उसका क्या निवारण है? कोई निवारण है? हाँ है। उसको आपको कुछ स्तरों पे पाना पड़ेगा। सच्चे प्यार की तलाश है तो कुछ स्तरों पे एक लड़की को ढूंढो, वो प्यार करे आपसे, एक डेढ़ साल उसके साथ बिताओ तो दिखे उसकी रियलिटी। डिजायर को पाना है जिससे डिजायर की रियलिटी दिखे और डिजायर से मोक्ष प्राप्त हो। लेकिन कई लोगों को डिजायर की रियलिटी नहीं दिखती है, अमीरों को नहीं दिखती है, उनके पास बहुत सारा पैसा है, पत्नी भी है, क्या उनको क्यों नहीं दिखती? क्योंकि वो व्यक्ति कभी सीख नहीं रहा होता है। और सीखने का मतलब जब मैं कहता हूं, अगेन घूम फिर के वही वर्ड आ गया, ऑब्जर्वेशन। जो अंदर ऑब्जर्व नहीं कर रहा है कि मैंने शादी किया, मेरी इंटरनल स्टेट ऑफ माइंड क्या थी शादी से पहले, शादी के बाद मेरी इंटरनल स्टेट ऑफ माइंड क्या है, दोनों को जो कोई भेदेगा, पहले तो ऑब्जर्व करे दोनों, फिर भेदेगा ना।
लेकिन माइंड कैसे काम करता है, एक चीज़ पकड़ता है पकड़ता है, फिर कुछ और प्रमोशन चाहिए, कुछ और पकड़ता है। तो एक डिज़ायर पकड़ा, अचीव किया, छोड़ा, एक डिज़ायर पकड़ा, अचीव किया, छोड़ा, एक डिज़ायर दूसरा पकड़ा, छोड़ा, वो घूमता रहे। और वो जो घूमता क्यों है? क्योंकि वो बेचारा तन्हा है, बेचारा अकेला है, बेचारा सफरिंग कर रहा है अंदर से। तो बेचारा सोचता है भौतिक में ही शायद उत्तर होगा, इस वजह से वो पकड़ता है, छोड़ता है, पकड़ता है, छोड़ता, पकड़ता है, छोड़ता है। That is called intellectual suffering and the suffering which is created by desire. Then there is a suffering which is created by hormones, which is create, जो इनके साथ हुआ, जो दो हज़ार बीस के बाद डिप्रेशन में चले गए, क्योंकि उन्होंने साधना को निगेट कर दिया। साधना को कभी निगेट नहीं करना है। आज इस वीडियो में इन्होंने पहली बार he is back on track, पहली बार he is back on track because he has told in the end of the video कि साधना से चीज़ें होती हैं। अभी बोलेंगे साधना से शांति मिलती है। पहले वीडियो में बोलते थे spirtuality के मन के स्तर पर भी कुछ नहीं होता, साधना में मन के स्तर पर भी कुछ नहीं होता है। वैलिडेशन क्या है ये समझना जरूरी है। वैलिडेशन का मतलब होता है जब तक आप उसको खुद आंखों देखा ना कर लो। तो उपनिषद पढ़ते रहो, भगवत गीता पढ़ते रहो, अष्टावक्र गीता पढ़ते रहो, जो कुछ उसमें बताया अगर उसको अपने आंखों में आंखों से देखा नहीं ना आपने, आपको यकीन नहीं होगा। तो बिलीव कैसे बनता है? प्रत्यक्ष प्रमाण से, किसी के बताने से नहीं, किसी किताब को, किसी वीडियो को, किसी पॉडकास्ट को पढ़ने से नहीं।
What is अहंकार? अहम मतलब मैं, मेरा आकार, ये thought is the root cause of ego, जिसको अहंकार बोलते हैं। अहम का आकार, अहम यानी कि आत्मा, यानी कि मैं, जो कि एक्चुअल में निराकार है, ये सोचना कि उसका आकार है, ये मानना कि उसका आकार है और ऐसे ही जीना, और ये सोचना कि वो आकार बन,
बिल्कुल सही। आइडेंटिटी, मैं भारतीय हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं क्षत्रिय हूँ, मैं पंजाबी हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं हिंदू हूँ, मैं उत्तर प्रदेशी हूँ, मैं बिहारी हूँ, मैं बिहारी, ए उत्तर प्रदेशी, ए मैं साउथ इंडिया का हूँ, ए वो नॉर्थ इंडिया का हूँ, ए मैं एशियन हूँ, ए मैं कॉकेशियन हूँ। यही सब चल रहा है। रियलिटी क्या है? आप अर्थियन भी नहीं हो।
एटलीस्ट कोई स्क्रिप्चर पढ़ोगे तो आप उसको रिलेट करके कभी समझ पाओगे, नहीं तो वहां तक कभी पहुंच ही नहीं पाते। कॉन्सेप्चुअली ही जीते, कॉन्सेप्चुअली ही मर जाते हैं।
अब देखो इन्होंने कितनी अच्छी बात कही कि किसी स्क्रिप्चर को रिलेट करके, what relate करके मतलब आप जो भी लिखा हुआ है अंदर पढ़ रहे हो, देख रहे हो, जो भी पढ़ा है आपने वो देख रहे हो अंदर। जैसे कृष्ण कहते हैं प्रकृति से अर्जित गुणों के अनुसार विवश होकर हमें कर्म करना पड़ता है, अर्थात कोई भी व्यक्ति एक क्षण भर के बिना कर्म किए बिना नहीं रह सकता। इसका मतलब पता है क्या आपको? इसका मतलब यह है कि एक्टिविटी होती रहेगी, मतलब एक ब्रेन चलता रहेगा। और आप क्या बात करते हो, how to stop the thought, how can you stop the thought? सब कुछ चल रहा है, सारे प्लैनेट चल रहे हैं, कुछ भी रुकाव में नहीं है, पूरा सोलर सिस्टम रिवॉल्व कर रहा है सजिटेरियस ए के बराबर। तो जब मैंने इसको देखा, इस, इस श्लोक को पढ़ा, तो मैंने इसको यूनिवर्स में ऑब्जर्व किया, नेचर में ऑब्जर्व किया, एनिमल्स में ऑब्जर्व किया, अपने ब्रेन में ऑब्जर्व किया, ये चार पांच जगह ऑब्जर्व किया, तब जाके वो वैलिडेट हो पाया।
किसी भी श्लोक को, किसी भी कंटेंट को उठा के अगर आप देखना चाहते हो तो it have to you have to be an observer for that content.
तो अभी ऐसा है कि SOUND OF SILENCE को देखो पानी की तरह कि पानी को आप पी रहे हो, बट आपको पता नहीं है कि ये क्या है, उससे कोई
अच्छा, पता करके हो क्या जाएगा? क्योंकि ये पूरा का पूरा फील्ड में आप हो ही क्यों, किस वजह से हो? जिज्ञासा की वजह से हो या दुख की वजह से हो? एजेंडा क्या है आपका जानने का? नीचे कमेंट करिए। अगर आप जिज्ञासा में हो तो बहुत बड़े ट्रैप में हो आप।
पता है, नहीं भी पता है तो प्यास तो बुझाता है। यानी SOUND OF SILENCE को बैठ करके सुनते रहो, मन तो शांत हो जाता है, थॉटलेस स्टेट में पहुंच जाओगे, एंजॉय करोगे। तो अगर यहीं पे आपको सुकून मिल रहा है, बढ़िया, चलते रहो। बट अगर और आगे जाना चाहते हो तो पूछो, ये नहीं कि ये क्या है, पूछो मैं क्या हूं, तब देखो एंड में क्या बचा रहता है। ये अगर कहीं मैं मिल जाए तो मुझे बता देना। मैं मतलब मैं as separate from this universe, from this creation, from God. अगर कहीं दिख जाए, कहीं मिल जाए तो बता देना, और ना मिले तो जो बचा रह गया वही आप, क्योंकि आप तो हो, आप मतलब कॉन्शियसनेस, इसको तो क्वेश्चन नहीं कर सकते ना। You can not say that I am not there, कि कौन कह रहा है कि मैं नहीं हूं, जो कह रहा है वो है। तो जो सब कुछ मिटने के बाद भी बचा रह गया वो आप हो। तो मैं को मुक्त नहीं करना है। जैसे स्पिरिचुअल पाथ पे आप सब यहां पर आए हो या कहीं भी जाते हो, आप जाते हो, मैं के मन को शांत करना है, मैं को थॉटलेस स्टेट में लेकर के जाना है, मैं को ये करना है, मैं को और अच्छा बनाना है, मैं को बेटर करना है।
मैं से मुक्त होना है, मतलब मैं का कोई परिवर्तन होता ही नहीं है।
ये सब बच्चों के लेवल की बातें हैं।
मैं जैसा है वैसा था, है और रहेगा।
real spirtuality का इससे दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है।
Absolutely right.
Real spirituality begins on the day when you ask कि मैं क्या है। For this you need to have a great deal of intelligence and patience. और वो डिपेंड करता है कि आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग क्या है, कंसंट्रेशन पावर क्या है, आपके अंदर डिजायर कितना है ये जानने का।
हम्म कंसंट्रेशन पावर मैंने बताया ना, ये कंसंट्रेशन पावर जो है ये कैसे बढ़ती है?
अगर तो वो डिजायर मोटिवेटेड
साधना से।
है कि जानने के बाद मेरी लाइफ बहुत बढ़िया हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं जाकर के आप अटक जाओगे।
मतलब साधना अय्याशी करने के लिए नहीं है। साधना is not about ओह मजा आ गया बैठ गया आराम से। Sadhana is all about sharpening your mind, and that sharp edge of the mind can observe the internal process of the mind, which will in turn give you pratyaksh pramana. And with that pratyaksh pramana, you will not just believe it, but you will witness it, whatever I'm talking about. And Krishnamurti says, once you have divided all the aspects of the mind, which is bhav, man, buddhi, smriti, energies, you see that as it is inside the brain. जो बचा रह जाता है वो कंटेंट ऑफ कॉन्शियसनेस से अलग है। कॉन्शियसनेस और कंटेंट ऑफ कॉन्शियसनेस अलग है। तो you can see the consciousness inside if you just sit still with the practices. धीरे धीरे आपको ये वो मिल जाता है। बट जैसे ही आपने साधना छोड़ी, इंटरनल ऑब्जर्वेशन जो है, यानी जो एजिंग है, जो शार्प एज है नाइफ का, वो वापस मोटा होने लगेगा। तो ऐसा नहीं है कि आपने ध्यान को बारीक किया और अंदर देख लिया और फिर आप बैठ गए, अब तो मैंने देख लिया सब कुछ, ऐसा नहीं है। ये पूरी जीवन ऐसे ही करना पड़ेगा, पूरे जीवन आपके ध्यान को शार्प रखना पड़ेगा, यानी पूरी जीवन साधना करना।
इसको जानने के लिए आप अपना क्या खोने को तैयार हो? नहीं नहीं सॉरी, खोने होने की बात ना करो, खोना कुछ नहीं है, बस जान जाए।
<laughs> सब कुछ खो जाएगा भाई, सब कुछ जो बोल रहे हैं ना, एक बार वैराग्य की स्थिति का पहला चरण लगा तो ये सब पूरा जगत अर्थहीन दिखने लगेगा। कोट अनकोट अष्टावक्र, पूरा का पूरा जगत अर्थहीन दिखेगा। यानी आपके जो डिजायर्स हैं, the desire to go on Mangal ग्रह, the desire to make Amazon a big company, the desire to make Flipkart a big company, the desire, the the उत्पीड़न, the फड़फड़ाहट of creating something big in this universe, all this will become meaningless. Everything will die right in front of you. Every desire will die right in front of you. The person remains, the desire vanishes. खोने के तैयार हो, जानना है सत्य। हर चीज एक नेगेटिव और पॉजिटिव लेके आती है। इंटरनेट आया, नेगेटिव पॉजिटिव लेके आया। न्यूक्लियर वेपन हमने बनाया, उसका एक नेगेटिव बन गया, वो पॉजिटिवली बनाया था हमने, but that became negative. The satellite we are sending, we are observing the moon and we are observing the space. What about the dust? What about the debris? जो कचड़ा हम फैला रहे हैं अर्थ के ऊपर, what about that? Do you think वो आप नहीं कर सकते? वो बाई प्रोडक्ट, उसको आप कुछ कर ही नहीं सकते, उसको हटा ही नहीं सकते। साइंस कह रही है हम नहीं हटा पाएंगे उसको। Every positivity, every power comes with a great responsibility. बड़ी ताकतों के साथ बड़ी जिम्मेदारियां आती हैं, कोट अनकोट अंकल बेन। इसको समझना, जिसे जब समझ जाओगे ना, कोई भी चीज जो प्रेशियस और पावरफुल है उसका एक नेगेटिव साइड भी क्रिएट हो जाता है। लेकिन मनुष्य सोचता है हम पॉजिटिव बना रहे हैं, इंटरनेट बना रहे हैं, पॉजिटिव बना रहे हैं। फिर क्या हुआ इंटरनेट का, देखो आज क्या हो रहा है इंटरनेट से।
फिर आप वहां जाकर के अटक जाते हो, पूरी दुनिया में जाकर के अपने सारे फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, सब पूरी दुनिया को चीख चीख करके बताते हो कि देखो मेरे को वो मिल गया है, जबकि अंदर से आपको भी पता है कि आप झूठ बोल रहे हो, कुछ नहीं मिला है। मतलब एक बार कहीं गए किसी के पास में, बहुत अच्छा लगा, तो आपको ऐसा लग रहा है कि वाह फाइनली मुझे जिसकी तलाश थी वो मिल गया है। दोबारा गए, बेकार लगा, तीसरी बार गए और बेकार लगा। लेकिन अब क्योंकि आप इतनी बार जा चुके हो और अपना इतना टाइम और पैसा और एनर्जी इन्वेस्ट कर चुके हो कि अब अगर आपने पूरी दुनिया को जाकर के बोल दिया कि ये बकवास है, तो वो बकवास नहीं है, आप बकवास हो।
ब्रेन में
वो कहेंगे तू बेवकूफ़ है। तो अब आप क्या कर रहे हो, पूरी दुनिया में जाकर के कह रहे हो कि नहीं नहीं इससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं, और इतनी बार आपने झूठ बोल दिया कि वो झूठ आपको सच लगने लग गया।
एक्चुअली ये चीज़ सेलिब्रिटीज़ भी करते हैं। मटेरियल कोई पोजीशन हासिल कर लिया, फिर सोचते हैं सक्सेस मिल जाएगी, एंड सक्सेस मिली फाइनली, करोड़ों कमा लिए। उसके बाद फिर क्या हुआ कि अब लोगों को दिखा रहे हैं देखो हमारी लाइफ, हम याट पे घूम रहे हैं, हम हम मालदीव्स में हैं, हम नग्न औरतों के साथ घूम रहे हैं, देखो क्या मज़ा आता है। कुछ नहीं है भाई, जिसको पता है ना उसको बेवकूफ़ नहीं बना सकते तुम। जिसको नहीं पता है, जो नए लड़के आए हैं, नए लड़के आए हैं, वही बेवकूफ़ बनते हैं।
तो लोग यही करते हैं, स्पिरिचुअल पाथ पे भी यही करते हैं। हमने तो उखाड़ दिया, क्या उखाड़ा? कुछ नहीं, सब कुछ छूट गया। मटेरियल पूरा का पूरा मटेरियल वर्ल्ड अर्थहीन दिखने लगेगा, मीनिंगलेस, जीरो, कुछ भी नहीं बचेगा अंदर। जैसे जैसे समझ गहरी होती जाएगी, ये it's like a muscle, आज तीन पे है, फिर पाँच किलो डंबल, फिर नौ किलो, फिर ग्यारह हुई बाइसेप, फिर बारह हुई, तेरह हुई, चौदह, पंद्रह, सत्रह, अठारह, जैसे जैसे बाइसेप बढ़ती जाएगी, वैराग्य की स्थिति गहराती जाएगी, मीनिंगलेसनेस डूब आती जाएगी, सब छूट जाएगा तुम्हारा। इतना मुश्किल हो जाएगा सब कुछ करना जिसकी कोई सीमा नहीं है। आप फोकस ही नहीं कर पाओगे किसी भी चीज़ पे। आप कहोगे क्या ज़रूरत है फोकस करने की, पढ़ा तो हुआ है सब कुछ, सब चल रहा है बढ़िया, क्या करना, क्या ज़रूरत है मुझे इस पे करने की। तो हर with, with great power comes great responsibility, with vairagya comes a responsibility. You want to have that cost, you will be so much blessed, but material.
तो आप एक सीकर नहीं हो, तो आप एक भिखारी हो। आपको कुछ चाहिए जो मांग रहे हो जा जा करके लोगों से, और लोग आपको फंसाने के लिए तैयार बैठे हैं। बेटा तुझे क्या चाहिए? आनंद चाहिए या परमानंद चाहिए? गुरुजी मुझे तो परमानंद चाहिए जैसे आप हो। अच्छा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा गुरुजी? आ जाओ मेरी शरण में। बहुत बढ़िया, परमानंद।
तो शरण में चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, जाने को जा सकते हो, बट छः सात आठ दिन बाद ऑब्जर्वेशन अगर ऑन रही आपके अंदर तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ तो कुछ है ही नहीं। फिर एक और प्रश्न उठाओ कि असली आनंद कहाँ है। ये कोई प्रश्न क्यों नहीं उठाता कि मुझे दुख हो क्यों रहा है, किस वजह से दुख हो रहा है, क्या डिज़ायर नहीं मिला इस वजह से दुख हो रहा है, क्या सब कुछ मिल गया, अमीर हो गए, पैसा आ गया, अब भी एक रेस्टलेसनेस है तो इस वजह से दुख हो रहा है, क्या कोई शरीर में स्टिफनेस है, बीमारी है, इस वजह से दुख हो रहा है, क्या ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम, कोई चैलेंज नहीं है शायद आप, इस वजह से दुख हो रहा है। किस वजह से दुख हो रहा है, किस वजह से दुख हो रहा है, बहुत कारण है।
क्या चाहिए आपको? अगर कुछ चाहिए तो बहुत सारी दुकानें हैं, वहां पे जाओ। दुनिया में बहुत सारी दुकानें हैं, बहुत सारे दुकानदार हैं जो वो बेच रहे हैं जो आपको चाहिए, तो वहां पे जाओगे उन दुकानों पे। अब वो मिलेगा नहीं मिलेगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। वो पहले उनसे पूछ लो, गारंटी है क्या? नहीं नहीं, गारंटी वारंटी कुछ नहीं है। आपको मिला है क्या? ये कैसा सवाल है?
बता रहा हूँ चक्कर क्या है ना, लोग जाते क्यों हैं? लोग जाते इस वजह से हैं क्योंकि लोगों को ना कुछ सुकून चाहिए। एक जैसे कि जैसे कोई कोकेन करता है तो वही कोई spirtuality में जाके कोई मेडिटेशन के एक्सपीरियंसेस चाहता है, जैसे उनको लगता है कि कुछ कोकेन जैसा फील हो जाएगा, which is very sattvic. But actually the problem is that a lot of people go into spirituality because उनका यू पी एस सी क्रैक नहीं हुआ है, because उनको आकांक्षा नहीं मिली, because उनको उनके गोल्स नहीं मिले, तो अब उनको सुकून चाहिए। वो सुकून तो संसारी है ना। संसार में जब आप तब तक आप कुछ ढूंढ रहे हो जब तक आपको यही नहीं दिखता कि संसार में कितनी बड़ी अर्थहीनता है। इसकी पहला चरण यही है, ये पहला चरण होता है कि आप ये देख पाए कि मेरी गर्लफ्रेंड हो गई, मैंने कंप्यूटर खरीद लिया, मैंने बाइक खरीद ली, मैं लेह लद्दाख चला गया, मैं व्लॉग बना लिया, मैंने यूट्यूब बना लिया, मैं सिंगर बन गया, मैंने सिंगिंग कर ली, मेरे इतने फैंस हो गए, सब कुछ हो गया, लेकिन उसके बाद भी मैं अकेला हूं, मुझे मुझे फील नहीं हो रहा कुछ, मैं एक अंदर से एक खालीपन है। ये पहला चरण है। जिसने यू पी एस सी क्रैक नहीं किया वो आके कह रहा है अरे यार कुछ कुछ तो संतुष्टि दे दो, वो आ रहा है वो आ रहा है, उससे कुछ नहीं होने वाला। यू पी एस सी क्रैक नहीं हुआ तो ये डिजायर पहले अपने अंदर से निकालो। ये डिजायर बहुत इंटेंस है, इसको वासना बोलते हैं। इच्छा और वासना में अंतर होता है। जो चीज़ बहुत अभ्यस्त कर रखी है आपने, पिछले चौदह पंद्रह साल से एक विचार का अभ्यास कर रखा है, उसको आप ऐसे ही छोड़ दोगे? वो नहीं मिला तो आप सोच रहे हो कि spirtuality में कुछ मिल जाएगा। कुछ नहीं मिलने वाला है spirtuality में। spirtuality सिर्फ उसके लिए है जो पहले से ही खाली है और वो अब आंसर ढूंढ रहा है कि शायद कहीं कुछ आंसर, यहाँ तो आंसर नहीं है, इस ग्लोब पे आंसर नहीं है, ये जो पृथ्वी नामक प्लेनेट है इस पे आंसर नहीं है भैया। अब क्या आंसर है? अब कहीं है ऐसा कुछ जहां मैं टिक सकूं, जहां मेरी फाउंडेशन ले हो सके, जहां मेरी एक बुनियाद हो, जहां मैं कहीं एक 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 मेरे अंदर सोच हो, जो जो, जो थॉट्स है कहीं टिके। मेरे अंदर will power कहां से आएगी जब तक मुझे नहीं पता लगे मैं कौन हूं।
उस पर अकेला चलना पड़ता है। कोई आकर के आपको ये नहीं कहेगा कि अब आप आत्मज्ञानी हो गए हो।
सही बात है,
तो जिस दिन आपके अंदर इतना करेज होता है कि आप अकेले चल सकते हो इस रास्ते पे, तब चलते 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 बीच में क्वेश्चन पूछते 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 बीच में कई बार भ्रम होता है, ऐसा लगता है कि हाँ now I have arrived, अब मुझे समझ आ गया है। फिर क्या होता है, जैसे कुछ खाते हैं और पचता नहीं है, अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता है, तो क्या होता है, उल्टी होती है।
उल्टी होती।
तो आप जा करके लोगों को बताते हो, बोलते हो कि देखो मेरे को ये समझ आ गया है, I am self realized, I am enlightened, I am this, I am that. तो क्या हो रहा है, अभी डाइजेस्ट नहीं हुआ है। लेकिन क्योंकि आपको इस समय कोई इंटरेस्ट नहीं है लोगों को बताने में, नेम में, फेम में, इन सब चीजों में, तो आप पूछते ही रहते हो। मतलब क्वेश्चन के बाद एक और क्वेश्चन, उसके बाद एक और क्वेश्चन, उसके बाद क्वेश्चनर के बारे में क्वेश्चन, उसके बाद में ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ है उसके बारे में क्वेश्चन, माइंड के बारे में क्वेश्चन, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, ये क्या है, वो क्या है, पूछते रहते हो, पूछते रहते हो। फिर धीरे धीरे आप फाइनली सेंटर में पहुंचते हो जो सबके सेंटर में है, यानी कि the questioner. आप उसको पकड़ लेते हो और उसके साथ ठहरते हो।
यहाँ पे जो भी इन्होंने क्वेश्चन करने को बोला ना, क्वेश्चनर को क्वेश्चन करो, सबको क्वेश्चन करो, यहाँ पे क्वेश्चनर की जगह ऑब्जर्वर लगा देना। Questioning is secondary to observation. जब तक आप देखोगे नहीं कि शेर घास खा रहा है, तब तक आप ये क्वेश्चन नहीं करोगे शेर घास क्यों खा रहा है, शेर तो मांस खाता है। Observation is the most effective and the priceless It is priceless. It is the most effective thing to give you Satya. If I have seen what is inside the black hole through my telescope, all the theories about black hole will vanish. I have to see it. If I see दो विचारों के बीच में सच में शून्य है, तो ये फलाना आके मेरे को बोलेगा कि नहीं है, तो मेरे को कोई मतलब नहीं है, वो मेरा प्रत्यक्ष प्रमाण बन चुका है।
जो थिंकर है उसको देखते हो और फिर अपने आप से पूछते हो, is thinker different from thought? If yes, तब तो ठीक है, मेरी एक सेपरेट
देखो इन्होंने कितना अच्छा बोला, जब थिंकर को आप देखते हो तो देखा ना पहले, फिर क्वेश्चन किया, पहले देखोगे फिर क्वेश्चन करोगे। थोड़ा इसको समझना है, थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चनर क्वेश्चनर है, लेकिन क्वेश्चनर नहीं है, ऑब्जर्वर है।
एग्जिस्टेंस है, thinker who is controlling thought. But if thinker is thought, then what is thought? फिर जब गहराई से ये सब समझ आ जाता है तो सबके बारे में बोलना, सोचना, बात करना सब कुछ छूट जाता है। किसी को नहीं पता होता है कि आप अंदर से क्या हो क्या नहीं हो। आपकी फैमिली को नहीं पता, आपके फ्रेंड्स को नहीं पता, वो लोग जो आपके साथ में उनको नहीं पता, जो आपसे दूर है उनको नहीं पता, किसी को नहीं पता। ना किसी को बताने की इच्छा है, ना कुछ जानने की इच्छा है, ना कोई क्वेश्चन है, ना कोई डर है।
कोई इच्छा ही नहीं है, जीरो हो गया सब, fear भी खत्म हो गया, क्योंकि डिजायर है तो ही फियर है।
In other words, deep within you are absolutely
जब डिजायर ही नहीं है कि मुझे कुछ करना है, मुझे ये चाहिए, तो फियर किस चीज़ का? बाइक कल को कोई चुरा ले जाएगा, आपको थोड़ी देर बुरा लगेगा, बट आप जब जैसे बड़ी रियलिटी सामने, बाइक की चोरी इस यूनिवर्स के आगे क्या है, तो आप उससे बाहर जल्दी आ जाओगे। जैसे कोई प्रॉब्लम आएगी वो समझ आपके सामने आएगी कि मैं कौन हूँ, तो आप जल्दी जल्दी बाहर आ जाओगे। कोई आएगा, कोई एक साल में आता है, दो साल में आता है, दस साल में आता है। एक सीकर के लिए, एक रियल इन्वेस्टिगेटर के लिए it's hardly few days depending on the stimuli. या
free from all kinds of desires and fears related to life and
देखो, all kinds of desires and fears, exactly. So freedom from desires and fears is the ultimate benefit of spirituality, which he has been telling actually कि नहीं होता है कुछ उसमें फ्रीडम, कुछ नहीं मिलता है spirtuality में। और जो लोग कहेंगे नहीं नहीं वो तो मटेरियल की बात कर रहे थे, नहीं, उन्होंने ये भी बोला था इंटरनली भी कुछ नहीं मिलता है, साधना से भी कुछ नहीं होता, इंटरनली भी कुछ नहीं होता है, ठीक है टेम्परेरी मीन्स मिलती है उससे क्या होता है, कुछ नहीं होता, ऐसा नहीं है। देखिए माइंड को नॉलेज नहीं चाहिए। आज आखिरी चीज़ ये बता रहा हूँ उसमें, माइंड को नॉलेज नहीं चाहिए, माइंड को सबसे पहले केमिकल चाहिए जिससे वो हेल्दी रह सके, वो खुश रह सके, क्योंकि माइंड हमारा ना वो केमिकल्स के लिए ही काम करता है। हम जो कुछ अचीव करना चाहते हैं उससे हमें केमिकल मिलता है। हम किसी लड़की को अचीव करना चाहते हैं ऑक्सीटोसिन मिलता है, जिम जाते हैं केमिकल मिलता है, नहाते हैं केमिकल मिलता है, सिगरेट पीते हैं केमिकल मिलता है। It's all about chemical taking action.
We take actions because of chemicals, not because of some particular thing. The thing creates the chemical. I we need chemicals. That has to be done. First you have to be mukt from chemical, which he is not there, because twenty twenty mein he has been into depression and he has shown us that this is why he was reacting so much. This is why he has been uh, so reactive. अगर sandeep maheshwari आप मेरे को सुन रहे हैं, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हो सकता है आप छोटे भाई समझ के बुरा मत मानना, लेकिन आपको पिछले चार साल में मैंने देखा आपकी कंट्रोवर्सी हुई थी, संस्कृत कंट्रोवर्सी करके, आप कितनी आसानी से निकल आए थे उससे। सोचो कितना आप लोग को लोगों ने बोला। संस्कृत कंट्रोवर्सी दो हज़ार अठारह सत्रह में हुई थी, याद है आपको? आपको लोगों ने क्या क्या नहीं बोला, लेकिन ये दो हज़ार बीस के बाद क्या हो गया? क्या हो गया सर? कोई आपको थोड़ा कुछ बोल देता है इतना बुरा लग जाता है। अरे बाहर आओ, मेरे को तो पता नहीं क्या क्या बोलते थे, हर यूट्यूबर को गाली पड़ती है सर, क्या करें? कोई आपके कंटेंट का विरोध कर रहा है तो उससे थोड़ा सा इतना भयंकर क्या द्वंद्व हो गया? द्वंद्व तो होगा ही जब आप इस तरीके के माहौल में होगे, फेम के माहौल में होगे, सब्सक्राइबर्स इतने सारे हैं, तो द्वंद्व तो होना ही है। द्वंद्व से कोई विरह थोड़ी कर सकते हो आप, कैसे करोगे? मैं आपसे बस कहना चाहता हूँ, आप देखा हर वीडियो में आप रिपीट करते हो गुरु, किसी ना किसी कुछ इनडायरेक्टली किसी गुरु को बोलते हो कुछ ना कुछ, राइट? वो भी आप करना बंद कर दीजिए, आप अपना काम करिए बस। एक दो बार बोल दीजिए, आपको गुस्सा आ रहा है अगर किसी ने कुछ नया अभी फिर से नया बोल दिया किसी ने कुछ, तो फिर आप एक दो बार तीन बार बोल दीजिए। फिर अब बार बार वो एक चीज़ अब आपके अंदर पता है क्या ऑब्जर्व किया, आप घसीटते हो एक चीज़ को अपने माइंड में, आपको ना डाइजेस्ट नहीं होता, आप सो नहीं पा रहे हो, आप उस सेशन में लीक होता है आपके बीच बीच। बहुत ही बड़ा शुभचिंतक हूं आपका और मैं बहुत ही एक्सट्रीम हैवी ऑब्जर्वर हूं। मैं आपको बता रहा हूं, कोई आपका जनरल ऑडियंस और आपके घर वाले भी आपको शायद ना बता पाए ये चीज़। मैं आपको बता रहा हूं, आप लीक होते हो, आपके जो जब आप बात करते हो ना एकदम से वो आ जाएगा कि वो फलाना, ठीक है वो पुरानी बात हो गई, खत्म करो ना। एक दो बार तीन बार बोल दिया। अब जैसे नया किसी ने कुछ बोल दिया तब आप बोल सकते हो तीन चार बार बोल दो, निकाल दो उसको सिस्टम से अपने, लेकिन वो आपके ना चलता रहता, कैसे बोल दिया, कैसे बोल दिया, कैसे बोल दिया, कैसे बोल दिया। उसके चक्कर में हमने ये देखा है आप कि कोई मसाला खा रहा है, आपको प्रॉब्लम है, आपने उससे दुनिया से लड़ना चालू कर दिया कि मसाला क्यों बना रहे हो, आपने यू पी एस सी कोचिंग और ये सब पे बोलना चालू कर दिया, सब पे बोल... छोड़ो सर, द्वंद्व करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ, आपके साथ प्रॉब्लम ये है, सब कुछ परफेक्ट चाहते हो, और ये ये माइंड की वो स्टेट होती है जब माइंड पीसफुल नहीं होता अंदर से, और इसका रीज़न है कि you are not doing sadhana properly. If you do sadhana properly, your ये जो नॉलेज है ना, इससे तो और बर्डन बढ़ता है। पॉडकास्ट, वीडियो, उपनिषद, शास्त्र, ये सब पढ़ने से और ज़्यादा क्लटर्ड होता है mind. It is all about just observing whatever is written inside the Upanishad. But if you want to be absolutely blissful, आज मैंने इस वीडियो में आपको ना थोड़ा काम देखा है। अभी आप जानबूझ के ऐसे कर रहे हो या नहीं मुझे नहीं पता, पर आज मैंने इस वीडियो में आपको काम देखा है। You are absolutely calm down in this video. इसी तरीके से आप पुराना sandeep maheshwari में वापस जाइए, अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करिए सर कि आप कहाँ क्या गलत कर रहे हो, और वो गलत बार बार आ रहा है, इसका मतलब है कि अंदर गुस्सा भरा पड़ा है। वो गुस्सा क्यों भरा पड़ा है, उस गुस्से पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए सर। वो गुस्सा मैं आपको बताता हूँ, हैवी ऑब्जर्वेशन से मैं आपको बता रहा हूँ, आप साधना नहीं कर रहे हो। मैंने बहुत सारे लोगों को करवाया ही है, मानना है मानो, नहीं मानना मनमानो, क्योंकि आपने मुझे अपने सेशन में भी चुप करा दिया था, मैंने यही बोला था आपसे, और आज आप वही बोल रहे हो, यहाँ पे भी आप वही बोल रहे हो। मैंने आपसे बोला था कि आइसोलेशन लेवल की सफरिंग आपके तो आत्मज्ञान से कुछ नहीं होता। मैं यही क्वेश्चन उठा रहा था वहाँ पे, आपने कहा आप इतना गुस्सा हो गए कि चुप हो जाओ। मैं वहाँ से घर आया, मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को कॉल किया, मैंने कहा पता है अगले तीन से चार महीने बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी होने वाली, और वही प्रकार के साथ हुआ, फिर और हुई और हुई और हुई और हुई। बस मैं एक शुभचिंतक की तरह इसको थोड़ा पॉजिटिवली लें, और जो दर्शक देख रहे हैं वो भी इसको पॉजिटिवली ले, ले ना ले मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, जो बोलना है बोलो मेरे को। लेकिन मैं बस ये बताना चाहता हूँ कि मैं बहुत बड़ा शुभचिंतक हूँ, मेरे इंटेंशंस को गलत ना समझें। मेरा इंटेंशन आपको कुछ पॉइंट आउट करने का नहीं है, लेकिन कभी कभी ना गुरु भी गलत हो जाता है, और मैं आपको गुरु ही मानता हूँ, हमेशा मानता रहूँगा, लेकिन आप गलत हो तो बोलूँगा भी, क्योंकि मैं आपका सबसे बड़ा शुभचिंतक हूँ।